लूका रचित सु समचार दूसरा अध्याए उन दिनों में अगुस्तुस कैसर की ओर से आग्या निकली कि सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाएं। यह पहली नाम लिखाई उस समय हुई जब कुरिनियूस सुरिया का हाकिम था और सब लोग नाम लिखवाने के लिए बैतलहम को गया कि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो गर्भवती थी नाम लिखवाए। उनके वहां रहते हुए उसके जन्ने के दिन पूरे हुए और वह अपना पहिलोठा पुत्र जनी और उसे कपड़े में लपेट कर चर्नी में रखा क्योंकि उनके लिए सराई में जग और प्रभू का तेज उनके चारों और चमका और वे बहुत डर गए। तब स्वर्गदूत ने उनसे कहा मत डरो क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमचार सुनाता हूँ जो सब लोगों के लिए होगा कि आज या दाउत के नगर में तुम्हारे लिए एक कुद्धार करता जन्मा है और यही मसीही प्रभू है और इसका तुम्हारे लिए यह पता है कि तुम एक बालक को कपड़े में लिप्टा हुआ और चर्नी में पड़ा पाओगे। तब एका एक उस स्वर्गदूत के साथ स्वर्गदूतों का दल परमेश्वर की स्थुति करते हुए और यह कहते दिखाई दिया कि अकाश में परमेश्वर की महिमा और प्रत्वी पर उन मनुश्यों में जिन से वह प्रसन है शांती हो। जब स्वर्गदूत उनके पास से स्वर्ग को चले गए तो गलरियों ने आपस में कहा आओ हम बैतलहम जाकर यह बात जो हु इन्हें देखकर उन्होंने वह बात जो इस बालक की विश्य में उन से कही गई थी प्रगट की और सब सुनने वालों ने उन बातों से जो गलरियों ने उन से कहीं आश्चर किया परंतु मरियम यह सब बातें अपने मन में रखकर सोचती रही और गलरिये जैसा उन से कहा ग और उसके खतने का समय आया तो उसका नाम यीशु रखा गया, जो स्वर्गदूत ने उसके पेट में आने से पहले कहा था, और जब मुसा की विवस्था के अनुसार उनके शुद्ध होने के दिन पूरे हुए, तो वे उसे यरुशलेम में ले गए कि प्रभू के सामने लाए जैसा की प्रभू की विवस्था में लिखा है कि हर एक पहिलोठा प्रभू के लिए पवित्र ठैरेगा, और प्रभू की विवस्था के वचन के अनुसार पंडुकों का एक जोडा या कबूतर के दो बच्चे लाकर बलिदान करें, और देखो, यरुशलेम में शमौन नाम एक मनुष्य था, और वे मनुष्य धर्मी और भक्त था, और इस्राइल की शांती की बाट जो रहा था, और पवित्र आत्मा उस पर था, और पवित्र आत्मा से उसको चितावनी हुई थी, कि जब तक तू प्रभू के मसीह को देख न लेगा, तब तक मृत्यू को न देख तो उसने उसे अपनी गोद में लिया, और परमेश्वर का धन्यवात करके कहा, हे स्वामी, अब तू अपने दास को अपने वचन के अनुसार शांती से विदा करता है, क्योंकि मेरी आखों ने तेरे उध्धार को देख लिया है, जिसे तूने सब देशों के लोगों के साम ने तयार किया है, कि वह अन जातियों को प्रकाश देने के लिए जोती और तेरे निज लोग इस्राइल की महिमा हो, और उसका पिता और उसकी माता इन बातों से जो उसके विशे में कही जाती थी, आश्चर्य करते थे, तक शमौन ने उनको आशीश देकर उसकी माता मर्यम से कहा, देख, वह तो इस्राइल में बहुतों के गिरने और उठने के लिए, और एक ऐसा चिन्ध होने के लिए ठहराया गया है, जिसके विरोध में बाते की जाएंगी, बरन तेरा प्राण भी तलवार से वार पार छित जाएगा, इससे बहुत हिर्दियों के विचार प्र के साथ रह पाई थी, वह 84 वर्ष से विध्वा थी, और मंदिर को नहीं छोड़ती थी, पर उपवास और प्रार्तना कर करके रात दिन उपासना किया कर दी थी, और वह उस घड़ी वहां आकर प्रभू का धन्यवात करने लगी, और उन सभों से जो यरुशलेम के छुटका कारे की बाठ जो होते थे, उसके विश्य में बाते करने लगी, और जब ये प्रभू की विवस्था के अनुसार सब कुछ निप्टा चुके, तो गलील में अपने नगर नासरत को फिर चले गए, और बालक बढ़ता और बलवन्त होता, और बुद्धी से परिपूर्ण होत गया और परमेश्वर का अनुग्रह उस पर था, उसके माता पिता प्रती वर्ष फसह के पर्भ में यरुशलेम को जाया करते थे, जब वे बारह वर्ष का हुआ, तो वे पर्भ की रिती के अनुसार यरुशलेम को गए, और जब वे उन दिनों को पूरा करके लोटने लगे तो वे लड़का येश्यू यरुशलेम में रह गया, और यह उसके माता पिता नहीं जानते थे, वे यह समझ कर कि वे और यात्रियों के साथ होगा, एक दिन का पड़ाव निकल गए, और उसे अपने कुटुम्बियों और जान पहचानों में ढूरने लगे, पर जब नहीं सुनते और उनसे प्रश्न करते हुए पाया, और जितने उसकी सुन रहे थे, वे सब उसकी समझ और उसके उत्रों से चकित थे, तब वे उसे देख कर चकित हुए, और उसकी माता ने उससे कहा, हे पुत्र, तुने हमसे क्यों ऐसा वेभार किया, देख, तेरा पिता और मैं ढूडते थे, उसने उनसे कहा, तुम मुझे क्यों ढूडते थे, क्या नहीं जानते थे, कि मुझे अपने पिता के भवन में होना अवश्य है, परन्तु जो बात उसने उनसे कही, उन्होंने उससे नहीं समझा, तब वे उनके साथ गया, और नासरत में आया, और उनके वश और उसकी माता ने ये सब बाते अपने मन में रखी और ये शू बुद्धी और डील डॉल में और परमेश्वर और मनुश्यों के अनुग्रह में बढ़ता गया।